जय श्री राम। प्रिय भक्तों, प्रिय भक्तों, आज हम आपको दुनिया का एक ऐसा शक्तिशाली मंत्र बताएंगे जिसको हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी जपते हैं और इस मंत्र से बढ़कर कोई मंत्र भी नहीं है। अब आप कहेंगे कि ऐसा तो कोई मंत्र होता ही नहीं जिसको सभी जपते हैं। तो प्रिय भक्तों, एक ऐसा मंत्र है जिसको हर जीव को भगवान ने दिया है और भगवान ने जीव को जीव बनाया है। उसने हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई नहीं बनाए, उसने तो हमें इंसान के रूप में भेजा है। ये तो हमने अपने आप ही हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई बना दिए हैं। तो वो मंत्र सभी जपते हैं। अगर देखो, इसीलिए संतों ने कहा है कि भगवान एक है, परमात्मा एक है। सबका इशारा ऐसे होता है कि वो एक है। अगर वो एक है तभी तो उसको सभी जप सकते हैं, नहीं तो हिंदुओं का अलग होगा, मुसलमानों का अलग होगा, सिख ईसाइयों का अलग होगा, सिखों का अलग होगा। तो वो अलग नहीं है, वो सबके लिए एक ही है और वो मंत्र भी सबके लिए एक है। अगर मैं आपको, आप मान लो मुस्लिम हो, मैं आपको राम नाम जपने के लिए कहूँ तो मुस्लिम तो राम नाम को नहीं जपेंगे, ना ही सिख जपेंगे, ना ही क्रिश्चियन जपेंगे। तो फिर ऐसा कौन सा मंत्र है जो सबके लिए एक हो और जो सर्वोत्तम भी हो? और ये जो मंत्र हैं ये सब एक दूसरे की तुलना में दूसरा खड़ा है, राम की बजाय कृष्ण, कृष्ण के तुलना में शिव, शिव की तुलना में और कोई सा मंत्र, तो ये सर्वोत्तम तो हुए ही नहीं। शक्तिशाली मंत्र वो होता है जिसकी तुलना में कोई दूसरा मंत्र ना हो, जो स्वयं में स्वयं हो। तो ऐसा मंत्र भगवान ने हर जीव को पैदा होते ही दिया है, वो है हमारी सांसें। और ये श्वास सब में एक ही समान है, चाहे वो कोई भी जाति है, कोई भी धर्म है, यहाँ तक कि जितने भी देवी देवता हैं, जितने भी भगवान हैं, उन सब में भी वही श्वास है जो हमारे अंदर है। इसीलिए यह श्वास रूपी मंत्र सबसे बढ़कर है। सांस रूपी मंत्र भगवान ने सभी को दिया है और इसको हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और सभी दुनिया ब्रह्मांड में जितने भी जीव हैं सभी निरंतर जपते रहते हैं और यही संसार का सर्वोत्तम मंत्र है। इसको हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई का, इसको सभी देवी देवता, सभी भगवान इसको जपते हैं, इसका ध्यान करते हैं। कहने को जप कह दिया जाता है, परंतु इसका ध्यान किया जाता है, क्योंकि हमारी श्वासें जो चल रही हैं उनमें प्राकृतिक ध्वनि आती है, ऊपर लेते समय सो की और छोड़ते समय हंग की। तो बस उस श्वास का हमें ध्यान करना होता है, सो और हंग के साथ, या जिस भी भगवान को आप मानते हो उसके नाम के साथ कर लो, क्योंकि राम बोलोगे तो थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा लय होने में, और सोहंग बोलोगे तो थोड़ा सा जल्दी फल मिल जाएगा। बस भेद इतना ही है।
बाकी यही वो सर्वोत्तम मंत्र है जिसको सभी धर्मों के लोग जपते हैं, जिसको पूरी दुनिया जपती है। और सो की जो ध्वनि आती है उस सो का मतलब होता है शक्ति, और जो हंग नीचे छोड़ने में ध्वनि आती है उसका मतलब होता है शिव। और ये जो पूरी सृष्टि है, ये जो पूरा ब्रह्मांड है, ये शिव और शक्ति से ही बना हुआ है। तो सो और हंग का एक और ये मतलब होता है, सो मतलब वो परमात्मा और हंग यानी कि जीवात्मा। हे परमात्मा, जो तू है वही मैं हूँ, यानी कि हम सब परमात्मा के ही अंश हैं। तो परमात्मा ने हमें अपनी पूरी शक्ति देकर भेजा हुआ है और वो शक्ति सोहंग मंत्र के रूप में हमारी श्वासों में है। वो सांस रूपी मंत्र हमारे पास है। इस सांस रूपी मंत्र का ध्यान करके हम अपनी हर मनचाही वस्तु प्राप्त कर सकते हैं, हर बीमारी दूर कर सकते हैं। ये ज्ञान जो है स्वयं भगवान शिव ने माँ पार्वती को दिया है। भगवान राम ने कहा है कि मेरा, मेरी अगर पूजा करते हो तो शिव की पूजा के बिना मेरी पूजा अधूरी है, और मेरी पूजा करते हो तो शिव की पूजा अधूरी है मेरे बिना। तो फिर ये भी कहा गया है कि एक साथ दो भगवानों की पूजा नहीं करनी है, तो क्या करें कि दोनों भगवान खुश हो जाएं। तो वही सोहंग मंत्र के द्वारा आप दोनों भगवानों को खुश कर सकते हैं, क्योंकि भगवान शिव भी स्वयं उसी सोहंग मंत्र का ध्यान करते हैं जो आपकी श्वासों में है। राम नाम अज्ञानी मनुष्यों के लिए कहा जाता है कि वो राम नाम का जप करते हैं, क्योंकि सब मनुष्य सोहंग मंत्र को नहीं जानते और सोहंग मंत्र का ज्ञान गुप्त भी होता है। लेकिन हम प्रभु की प्रेरणा से आपको बता रहे हैं कि आज कलयुग है, कलयुग में सरेआम जैसे पाप हो रहे हैं, तभी लोग जान पाएंगे कि हम खुलेआम सार्वजनिक रूप से आपको उस ज्ञान से ज्ञान का ज्ञान को बताएं, ज्ञान को दें, ताकि आप जान पाएं कि आपका कैसे शीघ्र कल्याण होगा। तो आप घबराएं नहीं, चिंता ना करें, बस आप निरंतर सोहंग मंत्र का ध्यान करें, जप करें, अपनी आती जाती श्वासों को देखें सो और हंग की ध्वनि के साथ, तो आपसे सभी भगवान प्रसन्न होंगे, क्योंकि यही वो मंत्र है जो सभी धर्मों के लिए बराबर है। और हमारा मकसद किसी भी धर्म को, किसी भी व्यक्ति को ठेस पहुंचाने का कदापि ना था, ना है, ना ही होगा। जिसके लिए नानक जी ने भी लिखा है कि तंत्र मंत्र सब झूठ है, मत भरमो संसार, सार शब्द जाने बिना कोई ना उतरे पार। तो उनका भी उद्देश्य ये है कि तंत्र मंत्र से किसी को ठेस ना पहुँचे। तंत्र मंत्र का मतलब ये है कि जितने भी तंत्र मंत्र हैं वो सब बाद में बने हैं, लेकिन जो भगवान नाम है, जो हमारी श्वासों में है, जो भगवान ने स्वयं दिया है, वो पहले से था, है और रहेगा। और उस सार नाम के लिए इशारा किया गया है, जो सार नाम आप अपनी श्वासों का ध्यान करके ही जान पाओगे, उसका अनुभव कर पाओगे, और उसको जाने बिना आपको मुक्ति नहीं मिल सकती। इसीलिए संतों ने ये भी कहा गया है कि कोटि नाम संसार में ताते मुक्ति ना हो, आदि नाम जो गुप्त जप बूझे बिरला कोई, वो आदि नाम वो गुप्त जप जिसको कोई बिरला ही बोझता है, बाकी के नामों से मुक्ति नहीं मिल पाएगी। तो आप उस नाम को जानने का प्रयास करें और उसको जानने का सबसे सरल, सुगम और शक्तिशाली तरीका आपके पास जो श्वास रूपी मंत्र है उसका ध्यान करके ही आप जान पाएंगे। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्रिय भक्त।